तो गाइस अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel. मैं हूं Ferzan Ahmed, आप लोग देख रहे हैं BG YouTube channel. So guys, last video मैंने डाली थी मार्केटिंग की, व्हाट इज़ मार्केटिंग। छोटी वीडियो थी, ज़्यादा बड़ी नहीं थी, जो क्वेश्चन था उसे एक्सप्लेन करा था ताकि मार्केटिंग का कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। आज हम पढ़ेंगे सोल प्रॉपर्टीशिप। तो हमने पढ़ ली थी लेकिन मैंने अपलोड नहीं करी है, वो भी जल्दी अपलोड हो जाएगी इंशाल्लाह। तो आज हम पढ़ेंगे उसके डिसएडवांटेज। एडवांटेजेस होते हैं फ़ायदे और डिसएडवांटेजेस होते हैं नुकसानात, जैसे कि मेरिट एंड Demerits या एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस। ये दोनों पेपर में आते हैं बच्चों को कंफ्यूज करने के लिए कि लिखा हुआ क्या है, मांग क्या रहा है क्वेश्चन हमसे आंसर में। वह डिसएडवांटेजेस या एडवांटेजेस आता है, यहाँ पे लिखा होता है merit and dismerit, merits and demerits. तो यहाँ पे हम आज पढ़ेंगे इसके Demerits बोल लें या आप डिसएडवांटेजेस बोल लें। आज हम तीन पे फोकस करेंगे, ज़्यादातर तीन ही इंपॉर्टेंट है। One of them burden of limited unlimited liability, difficulties of expansion, limited managerial ability. और भी इंपॉर्टेंट है वो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियोस में पढ़ाए जाएंगे। तो आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे सबसे पहले burden of unlimited liability. The most serious drawback of sole proprietorship is the burden of unlimited liability. In case the claim of the creditors against a business exceed the value of its assets. इसमें कह रहा है इन तीन लाइनों में, द मोस्ट सीरियस, सबसे ज़्यादा मोस्ट ज़्यादा संजीदा करने वाला यानी पीछे फेंक देने वाला ड्रॉबैक। अगर आपने एक फ़र्स्ट बिजनेस चलाया है, रन हुआ है, वो अच्छा खासा आपका चल गया है, यानी काफ़ी हद तक आपको उससे प्रॉफिट हो चुका है, और उसके बाद आपने कोई ज़्यादा अनलिमिटेड लाइबिलिटी ले ली है, आपको उस पर बर्डन पड़ गया है, तो ये आपको वापस ज़ीरो पे ला सकता है, यानी इतना ज़्यादा बर्डन होता है इसका drawback of sole proprietorship. Sole proprietorship को दोबारा पीछे ले जाता है ये, जैसे कि आपने नया सा बिजनेस खोला हो या उससे भी बदतर। Is the burden of unlimited liability. In case the claim of the creditors, इस सूरत में क्रेडिटर्स तो भाई अपना पैसा मांगेंगे, उन्होंने बोला था भाई हमने आपको इतना टाइम दिया था, इतने टाइम में नहीं मिला तो हमें तो अब चाहिए। Creditors against a business, business के against exceed the value of its asset, यानी बिजनेस के जो एसेट्स हैं, बिलफर्ज बिजनेस के हमारे पास सेव है, यानी जिसमें गल्ला हम बोल लें काउंटर पे, उस पर कैश पड़ा हुआ है, हमारा एसेट है, वो भी लेके जा सकते हैं। अगर हमारे ऑफिस में फर्नीचर है उसको सेल करके उसके पैसे भी ले सकते हैं। और अगर हमारी बिलफर्ज क्लॉथ की शॉप है, टेक्सटाइल शॉप है क्लॉथ की, तो अगर वो हमारे क्लॉथ्स भी मर्चेंडाइज जिसे हम कहते हैं, मर्चेंडाइज भी सेल करके वो अपना पैसा वसूल करेंगे। Then the personal property of the sole proprietor, then अगर जब भी उनका पैसा पूरा नहीं होता, इतनी लाइबिलिटी ले लेता है सोल प्रॉपर्टी है, personal property of the sole proprietor may be taken.
वो भी ले सकते हैं to pay the business debts. ये डेबिट्स नहीं है, ये डेट्स होता है, ऐसे कहते हैं उधार, बिजनेस के कर्जे। तो अगर इतना ज़्यादा बर्डन ले लिया है, अगर बिजनेस के उसने एसेट्स भी बेच दिए हैं, जब भी उसकी वैल्यू पूरी नहीं हुई है, तो पर्सनल प्रॉपर्टी सेल सोल प्रॉपर्टियर की वो ले सकता है अपने कर्जे उतारने के लिए, उसके क्रेडिटर्स ले सकते हैं। बस इसके बाद तो इतनी कोई ख़ास पॉइंट नहीं है, जो इंपॉर्टेंट है मैं आपको वो पढ़ाऊँगा। उसके बाद डिफ़िकल्टीज ऑफ एक्सपेंशन, मुश्किलात एक्सपेंशन की क्या होती है। एक्सपेंशन, एक्सपेंशन यानी अपने ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा बर्डन लेना कि ये भी मैं कर लूँ, ये भी मैं कर लूँ, ये भी मैं कर लूँ, क्योंकि भाई सोल प्रॉपर्टियर है, इतना कुछ कर नहीं पाता। अगर पार्टनरशिप होती तो ज़्यादा कुछ कर सकते थे, दो तीन बंदे मिलके। तो जो डिफ़िकल्टीज यानी वो एक्सपेंशन कि भाई उसको परचेजिंग भी खुद करनी है, सेलिंग भी खुद करनी है, मैं बुक ऑफ अकाउंट्स भी खुद ही चेक करने हैं और कस्टमर्स से भी खुद ही डील करनी है, वो जो क्रेडिटर्स आते हैं उनसे भी, जिनको आप उधार पे बेच रहे हो उनको भी। तो an individual proprietor faces difficulties in expanding the sole trading business, यानी एक सिंगल प्रॉपर्टियर यानी जिसने बिजनेस स्टार्ट करा, प्रॉपर्टियर कहते हैं मालिक को या ऑनर, फेसेस यानी मुंह देता है वो है जगह, difficulties in expanding the sole trading business, अकेले बिजनेस के अंदर। Most of the capital which is invested in the business, ज़्यादातर जो कैपिटल इन्वेस्ट करता है comes from the personal saving, वो अपनी पर्सनल सेविंग्स में से करता है। विच the first नहीं the financial institution are reluctant to advance long term loan the owner of a sole proprietorship, यानी वो इतना लोन लेता है ताकि वो उधार उता, उतार सके, इतना नहीं ले लेता कि वो उधार ही ना उतार सके। तो ये भी इसके ऊपर एक आ, ये भी होता है कि भाई हमें उधार भी उतारना है और भी चीज़ें देखनी है, उधार वसूल भी करना है जिनको उधार पे बेचा हुआ है। प्रॉपर्टीशिप एज अ रिजल्ट, इसके रिजल्ट में the single owner of a business, एक अकेला ऑनर जिसने बिजनेस स्टार्ट करा है, हाउ एवर रिच ही में, हमें पता नहीं है कि वो कितना अमीर होता है, find it difficult to expand, उसके डिफ़िकल्टीज़ को हम तलाश करें business and avail the economics of large scale production. ये कहना चाह रहा है कि भाई हम दुकानदार को तो बोल दे, जैसे एक एग्जांपल मैं दे दूं आपको, इसमें ये कहना चाह रहा है, एग्जांपल से समझाता हूँ कि दुकानदार को हम बोलते हैं कि भाई तुम इतना महंगा बेच रहे हो, भाई जब वो आगे से इतना महंगा आ रहा है, नहीं पीछे से अगर कंपनी बिलफर्ज होलसेलर को सेल कर रही है, होलसेलर पर रिटेलर को सेल कर रहा है, तो रिटेलर कंज्यूमर को सेल कर रहा है, तो भाई कंज्यूमर के रिटेलर भी अपना एक दो रुपया ऊपर रख के बेचते हैं। तो गाइज हम तो रिटेलर को बुरा भला बोलते हैं, लेकिन जो आगे से सेल्फ टैक्स लग के आता है, उसका इनकम टैक्स लग के आता है, वो चीज़ें हम गौर नहीं करते, हम सिर्फ रिटेलर को बुरा भला बोलना शुरू कर देते हैं। उसमें ये भी होता है, इसमें ये भी लिखा हुआ है लास्ट लाइन में, कि expand the avail the economic, अगर आप उसकी इकोनॉमिक्स को समझें, इकोनॉमिक्स को of the large scale production, तो उसमें बहुत बड़ी प्रोडक्शन होती है। ये था unlimited expansion, difficulties of expansion. अब लास्ट है हमारा लिमिटेड मैनेजरियल एबिलिटी। ये होता है मैनेजरियल, कहते हैं हम मैनेज करने को बिजनेस को, लिमिटेड होती है हमारे पास एबिलिटी। एबिलिटी कहते हैं काबिलियत को, खासियत को, कि आपने बिजनेस स्टार्ट कर तो लिया लेकिन आपके अंदर बिजनेस स्टार्ट करने वाली एबिलिटी है, क्या आप बिजनेस के ऑनर बन सकते हो, कि वो क्या क्या होती हैं वो भी हम पढ़ेंगे और क्या आ, सब में हो सकती हैं या नहीं। हम यहाँ से लेके पहले यहाँ तक इसको समझेंगे, तो उसके बाद यहाँ से लेके यहाँ तक, क्योंकि यही मुझे दो लाइन, तीन लाइन, चार लाइन इंपॉर्टेंट लगी बस। तो पढ़ते हैं, most of the proprietors do not possess all the management skill required for financing, marketing, purchasing, producing, supervising of the business. इस लाइन में कह रहा है मोस्ट ऑफ द प्रॉपर्टियर, ज़्यादातर प्रॉपर्टियर डू नॉट पॉजेस, हर काम में मैनेजमेंट स्किल्स में अच्छे नहीं होते, रिक्वायर्ड जो मांगी जाती हैं, फाइनेंसिंग यानी बुक ऑफ अकाउंट चेक करना, यानी अकाउंटिंग के भाई लेन देन पैसों की, उसको सही तरीके से मैनेज करना, कोई उसमें अच्छा होगा, कोई मार्केटिंग में अच्छा होगा, कोई परचेजिंग में, कोई प्रोड्यूसिंग में, कोई सुपरवाइज अच्छा करता होगा बिजनेस को। लेकिन ये नहीं है कि सब हर बंदे में ये एबिलिटी हो सारी, किसी में कुछ होगी, किसी में कुछ होगी, हर सारी किसी में भी नहीं होगी। तो कहने का मतलब ये है द सोल प्रॉपर्टी, लेकिन ये कह रहा है होनी चाहिए, ये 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 एबिलिटी होनी चाहिए। The sole proprietor being unable to perform, sole proprietor perform नहीं कर पाता सही तरीके से all the duties and function of the management efficiently, यानी ऑल द ड्यूटीज़, सारी duties functions of management, management के फंक्शंस ड्यूटीज़ नहीं सही तरीके से दे पाता। लिमिट द साइज, लिमिट हो जाती है, यानी एक महदूद हद तक हो जाता है साइज़ उसका of the business according to his capacity. भाई अगर सामने वाले में समझने की हिम्मत ही नहीं है, वो समझ ही नहीं पाता इतनी चीज़ें, भाई वो समझता है सिर्फ परचेजिंग में अच्छी कर सकता हूँ, मार्केटिंग और फाइनेंसिंग, बाकी तीन नहीं कर सकता, प्रोड्यूसिंग, सुपरवाइजिंग और हाँ बस प्रोड्यूसिंग और सुपरवाइजिंग में नहीं कर सकता, तो भाई इसमें इतनी उतनी कैपेसिटी है। दूसरा बंदा आके बोलता है भाई तू ये नहीं अच्छा कर सकता, तुम ये अच्छा नहीं कर सकते, तो भाई उसकी कैपेसिटी इतनी है। तो सो गाइस ये थी हमारी तीन topics, merits and demerits Or Disadvantages आप बोल सकते हैं सोल प्रॉपर्टीशिप के। ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ भी है Disadvantages Or Limitations of Sole Proprietorship. तो गाइस उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें ताकि मेरी नई वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते हैं सबसे पहले। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। Ferzan Ahmed.